प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने आज देश भर के किसानों बक्रिशी बिग्यानिकों से जलबायू तन्यक किसमें तकनीकी एबम क्रिशी कारे पर संबाद किया जिसमें देश भर के किसानों सहित जिला सोलन के किसानों ने भी प्रधान मंत्री को ओनलाइन सुना इस दोरान प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी विशेश गुणो बाली कृशी की 35 प्रजातियों का विमोचन किया इस दोरान प्रधान मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि विज्ञानिकों को किसानों के गठ जोड से कृशिकों की आये को दोगुना किया जा सकता है साथ उन्होंने नई राष्टी शिक्षानिती में भी कृषी क्षेत्र में भडावा देने की बात कही बममिडल क्लास से ही कृषी विशे पर विचार करने की बात कही तांकि अगामी समय में शात्र कृषी को अपना व्यवसाय चुन सकें आज बड़े हर्श का विशे है, हर्श का दिन है कि आज भारत के एशोसी परधानमंत्री शरी नेंदर भाई मोदी जी सभी किसानों के लिए डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब की 35 तरह की जो है वो रिसर्च आइटम्स जो है हम किसानों को जो है दे रहे हैं और ये इस तरह की जो रिसर्च्ट वो क्वालिटी की हाई क्वालिटी की जो यिल्ड जिसमें अच्छी यिल्ड भी होगी और उससे क्वांटिटी भी अच्छी होगी इस तरह का जो है तरह तरह की किस्म जो है जिसमें की मश्रूम भी है जिसम जो है आज मानिये श्री निरंदर भाई मोधी जी लोकारपन करने वाले हैं और उसी के समंद में यह कारेकरम किया है और मैं बहुत धन्यवादी हूँ हमारे जो मश्रूम अनुसंधान केंदर है चंबा घाट का इन्हों ने यहां पे इसका जो है बहुत ही अच्छा कारेकरम क किया है जिसमें बहुत सारे किसान भी यहां के आए हैं बहुत सारे प्रधान हमारे जो है यहां के पहुंचे हैं मैं अपनी और से और पूरे हिमाचल प्रदेश की ओर से मानिये श्री निरंदर भाई बहुत धन्यवाद करता हूं कि उजवल हिमाचिल के लिए सोलन से अमरप्री सिंग